हलो फ्रेंड्स मैं ओएस और आप देखे रहें जियो लो जास्पेरें यूट्यूब चानल सो दोस्ता आज हम देखेंगे पेट्रोग्राफी ओफ गाब्रो मिन्स गाब्रो के अबाउट आज हम डिस्केशन देखेंगे गाब्रो के बारे में सब कुछ देखेंगा वन वान त को टाइप में असे सिदीक इंटरमेडियर बैशिक अल्ट्राबेशिक तो अंदो विशिस अब सिलिगा गंटेट गाब्रो जो रहेगा बैसिक टू अल्ट्राबै लाएगा अब basic to ultra basic तो हमने बोल दिया यह भी तो बताना पड़ेगा ना कितने कितने परसेंट में रह रहा है सिलिका तो obviously हम बात करते हैं basic का तो basic रोक में आपको सिलिका गंडेंट देखने को मिलेगा 55 to 45 ठीक है 55 to 45 परसेंट आपको यहां पर सिलिका देखने को मिलेगा basic रोक में और ultra basic में आपको देखने को मिलेगा less than 45 ठीक है 45 से कम रहेगा ठीक है less than 45 से कम देखने को आपको मिलेगा सिलिका ultra basic रोक में तो गाब्रो का जो रहेगा composition basic to ultra basic में यह भेरी करता है means यहां पर सिलिका content highest अगर हो तो 55 में रहेगा कि यह देखिए अगर बात करते हैं basic का तो 55 से 45 रहता है मतलब highest भी अगर सिलिका इसमें रहा तो 55 रहेगा या फिर उसे less रहेगा और lowest जो रहेगा 45 से नीचे रहेगा कुछ भी रह सकता है ठीक है 30 हो सकता है 20 हो सकता है ठीक तो यह तो था इसका nature आप दखते हैं इसका color index की आए इसका color index है वो रहेगा melanocratic या फिर आप उसे बोल सकते हो dark color rock dark color इसलिए क्योंकर इसका color index का value रहता है यहां पर melanocratic में 61 to 100 में बहरी करता है ठीक है तो वह बहुत ही ज्यादा है dear zero rock dark color देखता है यहां पर जो इसका color index रहता है 60 you 100 में बहरी करता है ठीक है अब शोद्वा धिर याब रो का जो भी टेक्सरा रहता है वह बहुत टाइम में बहरी करता है ठीक है देखते आप क्या किस किस थाइक में बहरी करता है तो खो कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा तब गावरों का जो है वो रहेगा संब अप 47 कि उसमें क्रिंश्टल रहेंगे वह क्रिस्टल खाफ मेंनावक्र म्र्थ और इन समस्द आपको यह पोईक्निति क या फिर सबख्यक अपको देखने को मिलेगा ठीक है तो पहले समझतें पूईक्लिटिक टेक्शर का देखेंगे यहां पर जो उसके मिनरल के ग्रेंगे He 이게 Middle Relations इ civ cheesy is not a whole Fenाएगा तो सईंगी स बॉल रहे हैं पूइक्ली टक्ज़र में नाएगा मिन्स इने क्यू ग्राओल रहेंगे तो ऑप्योंda इकुल को यह समने दिखाएंगे साइमिय्क्य नहीं दिखाएंगे तो keen नहीं दिखाएंगे चहथे जो रहते हैं मिंदल के क्रिस्टल या फिर ग्रेन उसको हम बोलते हैं चाड़ा क्रिस्ट तो यह दिखे इस टैप में होता है एक फिगर के द्वारा मैं बता रहा हूं अगर यह कोई रोक है तो इसमें साइज में भेरेशन आ रहा है मिंद छोटे भी रहेंगे बड़े साइज के भी रहेंगे क्रिस्टल ठीक है यह तिर मैंने लिकाल दिया बड़े साइज के अब मैं लिकाल में कुछ छोटे क्रिस्टल ठीक है तो यह दिखे इसके अंदर एंकलोज भ हम बोलते हैं Oikocryst और ये Enclaredформ करके रखते हैं छोटे host सेंगो या जो स्मोलर जो Game Mass आई इसको स्मोलर क्रिस्टल यहां वरापको देखने को मिलें तो इसे हम बोलने unden George Sydney करें तो जो स्मोलर क्रिस्टल रहेंगे हुर enclosed हो जाके रहेंगे और इको क्रिस्ट में without any common orientation इसी को यह हों बोलते हैं पोईकिलिटिक texture या फिर यह गैबरो जो रोख है पोईकिलिटिक दिखाता या फिर ओफिटिक texture दिखाता आप ओफिटिक क्या है अफिटिक पोईकिलिटिक का एक टाइप है जिसमें कि आपको plates of pyroxene और amphibol partially enclosed the crystal of plagiocles ठीक है मतलब plates bigger crystal जो रहेगा इसमें pyroxene या फिर amphibol ठीक है pyroxene amphibol partly enclosed करके रखेंगे crystal of plagiocles plagiocles के smaller crystal रहेंगे वो pyroxene या फिर amphibol के द्वारा enclosed हो जाके रहेंगे यहाँ पर इसे हमने इसे बोला था जो bigger crystal रहते हैं उसे हमने बोला था oikocryst और smaller का हमने बोला था चाड़ा क्रिस्ट तो इनके सब आफिटिक मतलब यह पोईकलिटी का एक टाइप है ठीक है तो जब हम बात करते हैं सब आफिटिक की तो यहाँ पर जो रहेगा चाड़ा क्रिस्ट वो pyroxene यह जो चाड़ा क्रिस्ट रहेगा वो रहेगा प्लाजियोग्लेज ठीक है और यहाँ पर जो oikocryst रहेगा वो pyroxene हो सकता है या फिर आंफिबॉल मतलब यह जो प्लाजियोग्लेज है pyroxene या फिर आंफिबॉल के अंदर एंप्लोज होके रहेगा यह पर पॉलफिरि टेक्स्ट ते आपको रेर देखने को मिलता है ठीक है बहुति ए आपको देखने ठीक है अब अलो ट्रियो मॉर्फिक क्या है अब अलो ट्रियो मॉर्फिक मीन्स यहां पर जो इंडीपिजल क्रिस्टल रहेंगे ठीक है वो अन्हेडरल रहेंगे मतलब क्रिस्टल का फेस जो रहेगा डेबलोफ नहीं हुआ रहेगा तब यह मुझसे बोल रहे है अलो ट्रियो यहां पर टेक्टर में बहुत ही ज्यादा बेरियेशन देखने को मिल रहा है इसमें पॉर्फिलिटिक टेक्टर बहुत रहा है तो इसमें टेक्टर में बहुत आता है गाब्रो का अब देखने गाब्रो के दोरा क्या क्या स्टक्चर देखने को मिलता गाब्रो रोक में तो जैंब्रों में आपकोजेनरलरी देखने को मिलेगा बेंडे डेड् stryk ts. ठीक है अब बेंड श्डक् GEORGE क्या है या फिर आप उसे बोल सकते हो लेयारल긴 स्टक्चर लेयार् स्टक्चर या फिर बेंडेड स्टक्चर क्या है जब होता है हिंध्यलूजन होगा माग Terror का तो वो क्या होता ना one by one layer के हिसाब से वो deposit होता है त्याट सवा हम यह दिखें लेयर में deposit होगा तो अबहुसली color में variation आता है यह दिखें color में variation आएगा तो इसे हम बोल रहे हैं आपको यह देखने को मिलेगा और वी कुलर में तभी हम इसे बोल रहे हैं अगर यह कोई रोग है रोग के उपर आपको इस टाइप का feature देखने को मिलेगा ठीक है इस टाइप में concentric line developed रहेंगे circular में तभी हम इसे बोल रहे हैं और वी कुलर structure ओके तो गाब्रो में आपको structure में आपको देखने को मिल रहा है layer structure और और वी कुलर structure अब देखते है इसका mineralogical composition जो की बहुत important है अंदो basis of mineralogical composition बहुत type में हमने गाब्रो को classify भी किया है तो वह भी देखेंगे one by one पहले देखते है mineralogical composition क्या है mineralogical composition में इसका जो essential mineral हो रहेगा वो रहेगा orthopirozin, cleanopirozin, olivine, hornblend और calcic, plazioclase ठीक है यह सब रहेंगे essential mineral जिससे हम गाब्रो को इसे लिए identify कर सकते हैं बट यह बात करते हैं accessory mineral की तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा biotite, kefelspar, quars, nepheline, ilmanite and hematite ओके अब इसका देखते हैं types ठीक है यह तो हमने देख लिया mineralogical composition इसका essential में और accessory में अब इसका देखते है types जो की mineralogical composition के basis पर हमने classify किया है gapro को one by one देखते हैं सबसे जो पहला डाइब है इसका norite ठीक है आप norite क्या देखते है containing orthorhombic pyroxene and labradorite ठीक है orthorhombic जहां पर हमारे पास crystal का तीन axis है ठीक है इस type में तीन axis रहता है crystal का तो यहां पर जो axis रहेंगे समझ लिजेए इससे हम बोल रहे हैं a axis से b c ठीक है तीन टाइप के axis हमें रहेंगे तो तीनों axis में जो a b और c का जो size रहेगा axis का जो length रहेगा वो अनिक्वल रहेगा ठीक है तब हम उसे बोल रहे हैं orthorhombic और इसमें जो angle रहेंगे तीनों axis में वो 90 degree का रहेगा मतलब यह obviously और एक रहेगा जो vertical रहेगा इस टाइप में यह दिखें दो axis अगर जा रहे है तो obviously और एक axis vertical रहेगा ठीक है इस टाइप में रहेगा इस टाइप में रहेगा तो इस टाइप में आपको axis देखना हो मिलेगा और सब सबके साथ perpendicular रहेंगे 90 डिग्री आपको A2 और A3 नेमिंग करते हैं ठीक है तो वो रहा बात का बात क्रिस्टालोग्राफिक तो यहाँ पर जेनरली आपको और्थरॉम्बिक पाइरोग्जिन और लाइबरोडराइट देखने को मिलेगा अब बात करते हैं अनवर्थोसाइट की जो नेक्स टाइप है गैबरो का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फैल्स पर लाइबरोडराइट बट इनकेस ओफ नौराइट आपको देखने को मिले था लाइबरोडराइट तो था बट उसके साथ आपको और्थरॉम्बिक पाइरोग्जिन देखने को मिले था बट यहाँ पर लाइबरोडराइट के साथ आपको फेल्स पर देखने को मिलेगा तभी हम इसे बोल रहे हैं अनुर्थो साइट अब नेक्स्ट जो टाइप है उक्राइट में कहीं ना कहीं मिन्रालिकल कॉंपोजिशन में भेरेशन आएगा तो हम इसे डिफरेंट टाइप में काटेगोराइज कर रहे हैं गैब्रो को ठीक है तो एक्राइट में आपको देखने को मिलेगा बाइटो नाइट टू अनुर्थाइट जो प्लाचोप्लिस के ग्रूप के मेंबर है वो दे फेल्सपर के साथ नेफ्लिन आडिशन के साथ आपको देखने को मिलेगा फेल्सपर के साथ नेफ्लिन आडिशन रहेगा और वो देखने को मिलेगा और यहां पर ऑलिवीन और पाइरोगजीन जो रहेगा आप्शन रहेगा यह दिखे ऑलिवीन और पाइरोगजीन जो रहे यहाँ पर olivin present है वर pyroxene absent है, content of felspar and olivin, pyroxene and absent ठीक है, pyroxene जो रहेगा, absent रहेगा, अब जो next time में देखते हैं, deunite, absent of felspar and dominant of olivin, ठीक है, dominant of olivin रहेगा और felspar का absence रहेगा, और olivin जो रहेगा यहाँ पर 90% या फिन 90% से ज्यादा ही में रहेगा, ठीक है, 90 to 100 में रहेगा olivin और जो remaining part रहा, वो रहेगा, pyroxene कभर के रहेगा, ठीक है, तो यह था deunite, यह थे कुछ types of gabro, अब देखते हैं, इसका occurrence क्या है, कहां आपको देखने को मिलेगा, तो mainly gabro ज अब देखते हैं, इसका equivalent क्या है, तो गाब्रो का equivalent है, volcanic equivalent जो उसका रहेगा, बाशाल रहेगा, और हाइपावेशाल जो रहेगा, डोलरेट रहेगा, ठीक है, तो यह था all about gabro, आपको पुछ भी लाउट, आप comment कर दीजिए, thank you for watching,